namaskar doston, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Robin fashion designer में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पैंट और प्लाजो में अक्सर क्या होता है कि प्रॉब्लम आती है कि आसन जो होता है आसन ऊपर ऊपर की तरफ खिंचा खिंचा सा रहता है और ये प्रॉब्लम अक्सर बिगिनर के साथ ही आती है। और इस तरह से जब पैंट और प्लाजो बनाया जाता है तो वो नीचे बॉटम की तरफ से ऊपर आसन की तरफ खिंचाव मारता है तो वो पहना हुआ बहुत ही बुरा सा लगता है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम क्यों आती है, इसके पीछे दो कारण हो सकते हैं। पहला कारण तो ये है या तो आपने आसन जो होता है आसन का जो फार्मूला आपने ढंग से उसमें यूज़ नहीं किया, उसमें किस हिसाब से आसन को रखा जाता है बॉडी स्ट्रक्चर के हिसाब से और किस हिसाब से आसनki cutting की जाती है। दोस्तों ये दो तीन समस्या ऐसी हैं जिसकी वजह से सारा का सारा pant plazo का लुक ही ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों इस समस्या को किस तरह से आप ठीक कर सकते हो, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा और प्रैक्टिकली बताने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हो, ये मेरे पास एक रफ़ पीस है और इस रफ़ पीस पर मैं आपको बताऊंगा कि आपको aasankicutting किस तरह से करनी है जिससे कि आपका आसन में बिल्कुल भी खिंचाव ना आए और पहना हुआ वो बुरा ना लगे। वैसे तो पैंट की कटिंग के ऊपर और पैंट की स्टिचिंग के ऊपर मैंने पूरी एक वीडियो बना रखी है, आप चाहो तो दोस्तों उस वीडियो को भी आप देख सकते हो। उस वीडियो का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। परंतु दोस्तों आज की जो वीडियो का जो मेन फोकस है वो मैं केवल आपको आसन के बारे में ही बताऊँगा कि आपको aasankicutting किस तरह से करनी है। तो दोस्तों जब भी आपको पैंट काटनी हो या प्लाजो काटना हो तो आप देखिए ये जो किनारे वाला हिस्सा होता है ये आपको अपनी तरफ रखना होता है और सबसे पहले आपको एक निशान लगाना होता है बिल्कुल सीधा इस तरह से। ये निशान आपको ऊपर की तरफ लगाना है और इस निशान से आपको जो भी आपकी लंबाई रखनी हो आप अपनी लंबाई रख सकते हो। और सबसे पहले दोस्तों आपको नाप लेना है कमर का। इसमें मैं एक कमर का अंदाज़ा लेकर चल रहा हूँ। मान लीजिए कमर चौंतीस इंच है तो चौंतीस का जो चौथा हिस्सा होता है दोस्तों वो होता है साढ़े आठ। तो आपको करना क्या है, साढ़े आठ इंच पर निशान लगाना होता है इस जगह से। आधा इंच आपको इधर से निकाल लेना है पहले। आधा इंच निकालने के बाद ये देखिए साढ़े आठ पर निशान लगाना, यानी कि चौंतीस का चौथा हो गया साढ़े आठ। इसके अलावा दोस्तों पैंट में आगे की तरफ प्लेट्स डलती हैं, एक इंच की आप प्लेट्स के लिए मार्जिन रख लो और इसमें जो दोनों तरफ मार्जिन आएगा एक इंच का मार्जिन वो आएगा। तो आपको इस तरह से टोटली ये निशान रखना है। ये जो किनारे वाला हिस्सा है दोस्तों इसको मैंने इसलिए आधा इंच इधर से लिया है क्योंकि किनारे वाले हिस्से में हम इसको कटिंग कर देते हैं, इससे भी खिंचाव की संभावना रहती है, इसलिए किनारे वाले हिस्से को आप एक्स्ट्रा लेकर ही चलें। इसके बाद दोस्तों करना क्या है, आपको जो मेन चीज़ होती है वो होती है इसका आसन निकालने का फार्मूला, आसन आपको किस तरह से निकालना है। तो दोस्तों करना क्या है आपको, आपको ये जो आपने निशान लगा रखा है ये वाला, इस निशान से आपको आसन निकालना है। आसन का फार्मूला ये है कि जैसे कोई भी पैंट का जो हिप का साइज़ होता है, जैसे कि इस पैंट का जो मैं कटिंग करने जा रहा हूँ, हम हिप्स मान लेते हैं छत्तीस इंच इसका हिप्स है, तो छत्तीस का आपको जो है चौथा हिस्सा करना होता है। छत्तीस का जो चौथा हिस्सा बनता है दोस्तों वो बनता है नौ इंच, यानी नौ चौक छत्तीस। तो आपको करना क्या है, इस तरह से ये देखिए यहाँ से आपको नौ इंच पे निशान लगा लेना है। और इसके अलावा किसी भी साइज़ की पैंट या फिर प्लाजो हो, आपको चौथा हिस्सा निकालने के बाद लगभग डेढ़ इंच, ये देखिए डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है इस तरह से। तो टोटली देखिए कितना बन रहा है, इस हिसाब से टोटली साढ़े दस बन रहा है। तो आपको साढ़े दस इंच पर निशान लगाना है और सीधा निशान आप इस तरह से लगा लें। और ये जो आपने निशान लगाया है, इस निशान से ही आपको थाइज़ का नाप लेना है। वही इधर से आधा इंच छोड़ते हुए आपको थाइज़ मान लीजिए आपके बाईस इंच है तो बाईस का आधा होता है ग्यारह, ये ग्यारह इंच पे आपको निशान लगाना है। और ये जो आपका जो बाईस इंच पे आपने निशान लगाया है, ग्यारह दूनी बाईस, इसके अलावा आपको डेढ़ या दो इंच कम करते हुए इस तरह से एक निशान लेना है और इस निशान को इस निशान से मिला लेना है ऊपर वाले से, इस तरह से। और इसके अलावा जब आपको कटिंग करनी है तो आपको बिल्कुल कभी भी सीधा नहीं काटना, इस चीज़ का ध्यान रखना है। इसको हल्का सा कम से कम आधा से पौना इंच आपको इस तरह से नीचे झुकाते हुए इसकी कटिंग करनी है। और ये जो निशान होगा आपका, जो भी आपने बॉटम रखना होगा उस बॉटम में जाके ये नीचे की तरफ निशान मिल जाता है। तो दोस्तों मैं आपको एक बार दोबारा से बता देता हूँ मैंने किस हिसाब से इसमें निशान लगाए हैं। जब भी आपने पैंट या प्लाजो की कटिंग करनी है तो आपको करना क्या है दोस्तों, ये जो किनारे वाला हिस्सा होता है, ये देखिए, ये किनारे वाले हिस्से को आपको एक्स्ट्रा ही रखना है, यानी कि आधा इंच छोड़ते हुए आपको फिटिंग के निशान लगाने हैं। कमर दोस्तों इसकी रखी है मैंने चौंतीस इंच, चौंतीस का चौथा हिस्सा होता है साढ़े आठ, ये देखिए इस जगह से साढ़े आठ पे निशान लगा दिया मैंने। एक इंच की इसमें प्लेट्स डल जाती है बीच में इस जगह पर, और एक इंच इसमें मार्जिन आ जाएगा। जो भी हिप साइज़ होता है, हिप्स मान लीजिए इसका छत्तीस इंच रखा है मैंने, तो छत्तीस का चौथा हिस्सा बनता है दोस्तों नौ इंच। तो आपको इस जगह से ये देखिए नौ इंच पे निशान लगाना है, नौ चौक छत्तीस, और उसके अलावा डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले लेना है, तो टोटल ये बनता है साढ़े दस। आपको जब भी कटिंग करनी है, इसकी सीधी कटिंग नहीं करनी, इसकी कटिंग आपको तिरछी करनी है। और उसके अलावा जो भी हिप साइज आपका पट साइज़ या फिर इसको थाइज बोलते हैं, थाइज जैसे इसके बाईस मान रहा हूँ, ये देखिए ग्यारह पे मैंने निशान लगा दिया है। उसके अलावा आसन के लिए आपको डेढ़ से पौने दो या फिर दो इंच भी आप रख सकते हो, अगर थोड़ा बड़ा साइज़ हो तो आप दो इंच भी रख सकते हो। तो इस तरह से दोस्तों आपको निशान लगाना है और इसका जो भी आसन निकलेगा वो आसन बिल्कुल परफेक्ट निकलेगा। इसके बाद जब भी आपको आसन की कटिंग करनी है उसके लिए दोस्तों इस जगह से आपको इसको हल्का सा घुमाना है इस तरह से। इसकी बिल्कुल गोलाई यूँ नहीं लेनी, एकदम बिल्कुल गोलाई नहीं लेनी इसकी, हल्का सा आपको इसको इस तरह से बस घुमाना है। और दोस्तों इसके बाद आप इसकी कर दें कटिंग, ये आपका हो जाएगा आगे वाला हिस्सा। और आगे वाले हिस्से की कटिंग करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको पीछे वाले हिस्से की कटिंग किस तरह से करनी है। दोस्तों देखिए अब मैं किस तरह से कटिंग कर रहा हूँ।
ये जो मैंने आधा इंच लिया था इसको देखिए मैंने काट दिया किनारे वाले हिस्से को। तो दोस्तों इस तरह से तो केवल आपका ये होता है आगे वाला हिस्सा, ये आपका कट जाता है। अब पीछे वाले हिस्से को किस तरह से कटिंग करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। <clears throat> तो फ्रेंड्स आगे वाला हिस्सा मैंने काट लिया है। अब मैं आपको बताऊंगा पीछे वाले हिस्से की कटिंग किस तरह से करनी है। ये देखिए आगे वाले हिस्से को आपको पीछे वाले पे बिछा लेना है। जिस प्रकार से मैंने आगे वाले हिस्से को रखा था, किनारे वाले हिस्से अपनी तरफ रखे थे, उसी तरह से ये देखिए ये किनारे वाला हिस्सा आपको अपनी तरफ रखना है और बंद वाला भाग उस तरफ रखना है। तो आगे वाले हिस्से को दोस्तों इस तरह बिछाने के बाद आपको सबसे पहले एक सीधा निशान ये लगाना है और इस जगह से आपको दो इंच एक्स्ट्रा लेना है इस तरह से दोस्तों। और दो इंच आपको इधर से लेना है और डेढ़ इंच आपको नीचे बॉटम वाली जगह से लेना होता है, जितनी आपने मोहरम रखनी होती है। इन निशानों को दोस्तों आपस में आप शेप पट्टी की मदद से मिला सकते हो, मैंने वैसे मिला दिया है। और दूसरा फार्मूला इसका ये है दोस्तों, दो इंच आपको इधर से एक्स्ट्रा लेना है, दो इंच आपको इस जगह से एक्स्ट्रा लेना है। और ये जो आपको पॉइंट दिख रहा होगा दोस्तों ये वाला, इस पॉइंट से आपको इसको मिलाना है। और इस जगह इस तरह से निशान लगाते हुए आपको यही आसन वाली इसमें गोलाई देनी है। अब फ्रेंड्स जो मेन चीज़ इसमें होती है वो ये होती है कि अक्सर क्या होता है, जो नए बिगिनर्स होते हैं वो गलती क्या कर देते हैं। जिस प्रकार से दोस्तों ये देखिए, ये आगे वाला हिस्सा मैंने काटा है, बिगिनर्स की जो प्रॉब्लम होती है गलती वो यहाँ पर कर देते हैं, जिसकी वजह से जो सारा का सारा आसन होता है वो खिंचाव मारता है, वो इसके हिसाब से ही कटिंग कर देते हैं। बस आपको ये चीज़ याद रखनी है कि आपको जब भी पीछे वाला हिस्सा काटना है तो पीछे वाला हिस्सा आपको इस जगह से दो इंच बड़ा, यहाँ से दो इंच बड़ा और इधर से बिल्कुल भी बड़ा नहीं लेना आपको, और इस निशान को इस तरह से मिलाना है। बस इतना है दोस्तों आपको याद रखना, पीछे वाला जो हिस्सा है वो आपको इस जगह से दो इंच बड़ा लेना है, एक्स्ट्रा लेना है। हर साइज में यही फार्मूला यूज़ होगा। अगर किसी का साइज़ हिप साइज़ ज़्यादा ही बड़ा है तो दो की जगह आप ढाई इंच बड़ा यहाँ से ले सकते हो। मान लीजिए इसमें तो thirty six inch hip size के हिसाब से मैं कटिंग कर रहा हूँ। मान लीजिए किसी का हिप साइज़ चालीस है या बयालीस है तो आप दो की जगह ढाई इंच भी बड़ा ले सकते हो, क्योंकि बॉडी स्ट्रक्चर के हिसाब से ही अक्सर पैंट की कटिंग होती है। केवल नाप ले लेना ही ये नहीं होता कि नाप लेना किसी को आ गया तो वो बंदा पैंट या प्लाजो बिल्कुल सही काट सकता है। मेन चीज़ होती है बॉडी स्ट्रक्चर को समझना। बॉडी स्ट्रक्चर को समझ के ही आपको नाप लेना है और इस जगह से आपको पीछे दो इंच बढ़ा लेना है। और दोस्तों अगर आप इस तरीके से पैंट या प्लाजो काटोगे तो किसी भी हाल में आपका आसन ऊपर नहीं चढ़ेगा और ना ही आपका जो है किसी तरीके से ये पीछे की तरफ भागेगा। अब दोस्तों मैं आपको कटिंग भी बताता हूँ किस तरीके से कटिंग करनी है। ये देखिए इस जगह से आपको बिल्कुल बराबर रखना है और इसको आप देखें सब जगह से आपको दो दो इंच बड़ा लेना है।
तो दोस्तों यह था सिंपल सा फार्मूला मैंने जो आपको समझा दिया है। हाँ दोस्तों, अगर इसके करने के बावजूद भी अगर आपका आसन में प्रॉब्लम आ रही है या आसन खिंचाव मांग रहा है आपका, तो उसके पीछे दोस्तों एक कारण ये भी हो सकता है कि आपका जो कपड़ा है वो शायद बिल्कुल भी स्ट्रेचेबल ना हो, क्योंकि इस तरह के कपड़े स्ट्रेचेबल नहीं होते। आप चाहो तो आप उसमें छोटी सी म्यानी का भी यूज़ कर सकते हो। वो म्यानी किस तरह से कटिंग करती है ये देखिए, म्यानी काटना बिल्कुल आसान है। अगर आप इस तरह से छोटी सी म्यानी भी लगा दोगे आसन वाली जगह पे तो आपका आसन जो है बिल्कुल भी खिंचाव नहीं मारेगा। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप कटिंग करोगे आसन वाली जगह से तो आपका जो है ये समस्या दूर हो जाएगी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये जो मैंने वीडियो बनाई है आपको मेरे फार्मूला पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.